हेलो दोस्तो नमस्कार मैं दिलबाग सिंग मेंटल हेल्थ काउंसलर और आज की इस वीडियो में मैं अपना एक निजी अनभव आप लोगों के साथ शेयर करना चाता हूँ जो आपको हेल्प करेगा आपकी मानसिक समस्यें OCD, डिप्रेशन, इंग्जाइटी, फियर, फोबिय को खतम करने के लिए, तो मैं आपको दोस्तो ये बताना चाता हूँ कि जब भी लाइफ में बहुत सारी समस्यें आती हैं, चाहे वो साइकलोजिकल लेवल पर जो आपके डिसॉर्डर्स हैं, मानसिक बिमारियां हैं, चाहे वो आपकी पर्सनल और प्रॉब्लम्स हैं, फैमल तो उस समय हमें सबसे ज़्यादा जरूरत या सबसे ज़्यादा जरूरी क्या करना होता है, तो उस समय हमें रुकना होता है, हमें ठहरना होता है, और हमें रुक करके उस समस्या को समझ करके फिर उसके solutions करने होते हैं, उसके इलाज, उसके समाधान खोजने होते हैं, लेकिन जिन लोगों को ये मानसिक समस्य होती हैं, OCD, Depression, Anxiety, Fear Phobia, ये अपना धैर्यक हो देते हैं और उन्हें लगता है कि ये जल्दी जल्दी उनके जीवन से ये समस्या चली जाए, कुछ ऐसा मिल जाए, कुछ ऐसा सुनने को मिल जाए, या कोई मुझे ऐसा कुछ बता दे, जिससे मेरी ये समस्या हल हो जाए, तो वो भागते रहते हैं, भागते रहते हैं, वो रुक नहीं पाते हैं, कभी वो किसी को सुनेंगे, कभी किसी की बात सुनेंगे, वो चलते रहते हैं, और अपने डॉक्टर्स, अपने काउंसलर्स बदलते रहते हैं, दवाईयां बदलते रहत जिस से जिन कारणों से उनको वो result नहीं मिल पाता है वो अच्छे से ठीक नहीं हो पाते हैं तो दोस्तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप अपनी OCD, depression, anxiety, fear phobia या किसी भी त्रैकी आपके जीवन में जो समस्या है उसको आप खत्म करना चाहते हैं उसको हटाना च आते हैं आपको हल चाहिए तो आपको सबसे पहला जो मेरा जो निजी अनुबव है जो मैंने आज तक अपनी लाइफ में सबसे बड़ी बात जो सीखी है वो यह है कि आपको रुकना होगा आपको ठहरना होगा आपको समझना होगा आप रुक जाहिए भागना छोड़ आप एक परसन को ढूढ़िए आप अपने एक गाइडर मेंटर एक टीचर को ढूढ़िए जिसकी गाइडन्स के अंडर आप काम करिए और उसको फॉलो करिए अच्छे से और उसको अपना सब कुछ मान करके अपनी जिन्दगी को देख करके उसको देख करके फिर इसका बहावना बड़ा ही अनन्द बै बहुत जबरदस्त होगा आप इस बात को अपने जीवने उतार करके देखें जब भी आप काउंसलिंग के लिए आते हैं तो मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि अपने काउंसलर के उपर अपने टीचर डॉक्टर के उपर विश्वास करके से कर लेता हूं कि अपना सब कुछ दे के सब कुछ दे दीजी आप अपना पूरा जीवन सौप दी दिए और मैं आपसे इस बात की प्रामिस करता हूं आपको गैरेंटी करता हूं कि आपका जीवन जो है सूथ समेत वापिस लटाया जाएगा वो भी अनन्द में है बहुत ह अच्छा और जितनी भी ये बिमारियां है इन बिमारियों से परे तो उन बिमारियों को खत्म करके वो लटाया जाएगा ये कमिटमेंट आप अपने कांसलर से करें और कांसलर से भी एक कमिटमेंट ले ले तो आप देखेंगे कि आपकी जितनी भी मांसिक समस्या है जितने को चेक करना है, इस तरह कि जो मामसिक समस्याओं में आप फ़ज आते हैं, वो कमपल्चन माइंड में बार बार होता रहता है, वो डर बार बार आपको प्रिशान करते हैं, आपको खुल के जीने नहीं देते हैं, तो इसलिए मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि इस आज की इस वीडियो में जो मैंने डिसकस किया है जो मैंने आपको बताया है उसको अच्छे से फॉलो करें उसके उपर विश्वास करें और उसको कर दें बस उस बात को सुन करके बस कर दें यह ना सोचें कि मेरी OCD ठीक होगी के नहीं होगी आप आपको मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि आपको बस काम करना है अपने उपर काम करना है बस और कुछ नहीं करना और आपकी OCD 100% ठीक होगी आपका डिप्रेशन आप इंग्जाइटी से सफरिंग कर रहे हैं आपके फोबियस हैं आपके फियर्स हैं वो 100% क्लियर होगे ले आपकी सारी समस्या हल हो जाएंगी तो विश्वास करें अपना जीवन दे दें अपनी प्रॉब्लम सौपने और आपकी समस्या का आपको हल मिल जाएगा तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा और अगर आप मेरे साथ आप काउंसलिंग करना चाहते हैं मेरी ओफलाइं क्ल जो भी आपके जीवन में समस्या है उसको समधान करें उसका धन्यवाद तैंक यू शुक्रिया